तो आज हम बनाएगे पालक चिकन क्रिस्पी जिसे केटर किया था राजधानी केटर्स ने तो गाइस जैनब कुखाउस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम चिकन के हिसाब से आपको बताया है इसका सारे डिटेल्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है थीके तो 500 ग्राम चिकन ले लेना है आपको बोनलेस उसमें आपको half teaspoon tadi। तंदूरी मसाला, half teaspoon गरम मसाला, half teaspoon गारलिक पेस्ट, half teaspoon ginger पेस्ट, 1 टीस्पून मिर्ची का पेस्ट, 1 टीस्पून चाट मसाला पाउडर, 1 टीस्पून वाइट पेपर पाउडर, यह वाइट पेपर पाउडर हमेशा हर जगे अवेलेबल रहता है, स्पेशली होलसेल मार्केट में, यह 1-4 टीस्पून जो है, यह क्रश्ट अजवाइन है, आपको अजवाइन को हाथ से थोड़ा क्रश करके डाल देना है, यह है तिल, तो तिल आपको ले लेना है, 1 टीस्पून, 2 टीस्पून करड, दही और एक अंडा, ओके, और इसमें कॉन कॉन फ्लार गया है, तो कॉन फ्लार 3 टीस्पून, 3-4 टीस्पून आप डाल सकते है, जिस तरीके से आपका चिकन को ज़रूरत है, उस हिसाब से आपको डालना है, और ग्रीन फूट कलर, अभी इसमें नमक नहीं गया है, यह स्टेच पर नमक हम बाद में डाले गए, जब मैरिनेशन हो जाए, उसके बाद आपको salt as per your taste दालना है, और इसको जादा वक्त नहीं रखना है, क्योंकि यह पानी छोडता है, पालक को आपको 3-4 घंटे पहले धो के, अच्छे से इसका पानी पूरा निकाल के, ड्राय करके, उसे चॉप कर लेना है, बारिक बारिक, जित जादा नहीं है, फाला को जितना फ्राय में यूज होगा उतना थोड़ा जादा ही आप यह मिक्सचर बना कर रखें, फैला की एक एक क्रिस्पी आप असको पैट कर लीजी है, जितना हाथ साहिए नहीं प्रेका जाएक ताक बालक वोड़ा नहीं गाएय को तो चुपक आठ यह टिप्स जो है प्लीज आप फॉलो करिये इन्शालला आपको बहुत बहुत ज्यादा अच्छा मेकिंग बनेगा इस टार्टर का जैनब को खास को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन प्रेस कर लीजिए डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है पालग को जैसे आप ओल में दाले तूरंत ना हिलाए बाद में आपको करना है